किसके लिए क्या विष है, आइए जानते हैं चाणक्य के इस श्लोक से। अनभ्यासे विषं शास्त्रम अजीर्णे भोजनं विषं दरिद्रस्य विषं गोष्ठी वृद्धस्य तरुणी विषम। अर्थात बिना अभ्यास के शास्त्र विष है, अजीर्ण में भोजन विष के समान है, दरिद्र के लिए सभा विष की भांति है और वृद्ध पुरुष के लिए स्त्री विष है। अतः यदि निरंतर अभ्यास न किया जाए तो शास्त्र विष के समान है। इससे व्यक्ति अधिकचरी जानकारी लेकर इधर उधर अपनी विद्वता का बखान करता फिरता है और उपहास का पात्र बनता है। अतः व्यक्ति को निरंतर अभ्यास द्वारा अपने ज्ञान को परिपक्व करते रहना चाहिए। किसी को अजीर्ण हो अर्थात पेट खराब हो, ऐसे में यदि वह जिह्वा पर नियंत्रण न रखकर भोजन करता है तो वह भोजन उसके लिए विष के समान है। चाणक्य कहते हैं कि दरिद्र के लिए सभा विष के समान है। सच है, किसी भी सभा में धनहीन व्यक्ति की कोई पूछ नहीं होती, चाहे वह गुणी ही क्यों न हो। लोग उसकी बात नहीं सुनना चाहते अथवा उसकी बात को कोई महत्व ही नहीं देते, जबकि धनवान व्यक्ति भले ही मूर्ख हो, उसकी बात को लोग ध्यान से सुनते हैं। इस संदर्भ में एक कहावत है, जिसके घर दाने उसके न्याने भी सियाने, जिसके घर नहीं दाने उसके सियाने भी न्याने। न्याना कहते हैं बच्चे को, जिसे दीन दुनिया की कोई खास समझ भी नहीं होती। सभा में ऐसे अबोधों की बात धनी पुत्र होने के कारण ध्यान से सुनी जाती है, जबकि धनहीन की बात को कोई तवज्जो नहीं देता। श्लोक के चौथे खंड में चाणक्य कहते हैं कि वृद्ध के लिए स्त्री विष है। यदि कोई व्यक्ति वृद्धावस्था का ख्याल न कर भोग में लिप्त रहता है तो वह एक प्रकार से मृत्यु को ही दावत देता है। देखा गया है कि कुछ लोग वृद्धावस्था में अपनी आयु में से बहुत अधिक कम आयु वाली स्त्री से विवाह कर लेते हैं और उसे संतुष्ट नहीं कर पाते। ऐसे में स्त्री के कदम बहक जाते हैं। तब अपनी स्वार्थ पूर्ति के लिए वह किसी भी हद तक जा सकती है, यहाँ तक कि पतिहंता तक हो जाती है। ऐसे भी कई मामले प्रकाश में आए हैं। सज्जनों, यदि चाणक्य की इस नीति से आपको थोड़ी सी भी सीख मिली हो तो ऐसे ही और भी चाणक्य नीति सुनने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नीति को लाइक, शेयर और कमेंट करने की कृपा करें। धन्यवाद।